Hi friends, welcome back to Education India. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं CAA के बारे में, जिस पर इस वक्त की बहुत ही बड़ी व ताजा खबर निकल के सामने आ रही है सुप्रीम कोर्ट से, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने CAA को लेकर एक बहुत ही बड़ा फैसला सुना दिया है, जिसके बाद में भारतीय जनता पार्टी में खलबली मच चुकी है. तो दोस्तों अभी हम आपको बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या सख्त फैसला सुनाया है CAA को लेकर. तो दोस्तों अभी हम आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे, तो दोस्तों इसलिए आप इस वीडियो को देखते रहिएगा पूरा का पूरा. लेकिन दोस्तों उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास ही में आगे घंटी के निशान को भी अवश्य दबाइएगा, ताकि दोस्तों आपको आगे भी इसी प्रकार की हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिले. और साथ ही दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि आपका सपोर्ट भी इस वीडियो को मिले और ये वीडियो आपके सभी भाइयों बहनों मित्रों के पास भी पहुंच जाए. तो दोस्तों चलिए अभी हम देखते हैं आज की ताजा और बड़ी खबर के बारे में संपूर्ण जानकारी. तो दिल्ली हिंसा को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त ऐलान कर दिया और कहा है कि जब भड़काऊ बयान आया तभी लेना था एक्शन. ये बड़ी बात कही है सुप्रीम कोर्ट ने. और इसके अलावा शाहीन बाग में जारी प्रदर्शन पर भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सुनवाई देखने को मिली, जहां पर बताया गया कि 23 मार्च को अब अगली सुनवाई होगी और शाहीन बाग मामले को लेकर फैसला टाला यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने. लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपने बड़े यहां पर सुनवाई में बहुत ही बड़े सख्त कदम उठा लिए हैं, जिससे भारतीय जनता पार्टी के साथ ही पूरी भारत की जनता हिल चुकी है. क्योंकि यहां पर बताया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर की बहुत ही बड़ी खबर के अनुसार कि सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली हिंसा को लेकर बहुत ही बड़ी सुनवाई हुई, जहां पर सख्त और बहुत ही बड़ा कदम उठाया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, जहां पर कोर्ट ने कहा कि जब भड़काऊ बयान आया तभी लेना था एक्शन. ये बहुत ही बड़ी बात कही है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा. और इसके अलावा सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने दलों को भी संदेश दिया और कहा कि राजनीतिक दल हितधारकों को शहर में शांति बनाए रखने की अपील करनी चाहिए. हिंसा का तरीका समाज में बहस का तरीका नहीं है और स्वस्थ बहस होनी चाहिए, लेकिन हिंसा नहीं होनी चाहिए. और इसी के साथ ही यहाँ पर अदालत ने कहा कि प्रशासन को परिस्थिति देखते हुए अपना काम करना चाहिए, पुलिस अथॉरिटी को अपना काम करना चाहिए. और इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस को भी स्वतंत्र रूप से यहाँ पर दिल्ली हिंसा को रोकने की बात कही और कहा है कि पुलिस आजाद तरीके से पूरी तरह से दिल्ली हिंसा को रोके और CAA को लेकर अपना काम करे। ये बड़ा बात कही है Supreem Court ने अपने सुनवाई के दौरान। और इसी के साथ ही Supreem Court ने प्रदर्शनकारियों के खिलाफ एक सख्त और बहुत ही बड़ा फैसला लिया है, जिससे पूरी की पूरी भारत की जनता में खलबली मच चुकी है। और वहीं शाहीन बाग के प्रदर्शन पर Supreem Court ने बोला कि सड़कें प्रदर्शन करने के लिए नहीं होती। और अदालत में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि अभी पुलिस का मनोबल कम नहीं किया जा सकता, एक पुलिस कांस्टेबल की मौत हुई है। और अदालत ने इस दौरान कहा कि अभी वातावरण ठीक नहीं है, इस मामले में विचार नहीं किया जा सकता और अब इस मामले पर 23 मार्च को सुनवाई की जाएगी। और गौरतलब है कि 15 दिसंबर 2019 से दिल्ली के शाहीन बाग इलाके में विरोध प्रदर्शन चल रहा है, जिस कारण ये दिल्ली का रास्ता लगातार यहां पर बंद है दो महीने से। और इसी बीच Supreem Court ने आज बहुत ही बड़ी सुनवाई की, जहां पर Supreem Court ने कहा कि 23 मार्च को शाहीन बाग के मामले पर सुनवाई की जाएगी और उसी वक्त फैसला दिया जाएगा। अभी विचार करने का सही समय नहीं है, ये बड़ी बात कही है Supreem Court ने अपनी सुनवाई के दौरान। और इसी के साथ ही Supreem Court में आज हल्ला बोल देखने को मिला है दोनों पक्षों की तरफ से, जहां पर महाबहस में Supreem Court ने सख्त बात कही और यहां पर Supreem Court ने पूरी तरह से पुलिस को स्वतंत्र रूप से कार्रवाई करने को कहा दिया। तो वहीं Supreem Court ने कहा कि जो भी प्रदर्शनकारी हो उसको सीधे तरीके से आप हिरासत में ले, ये बड़ी बात कही है Supreem Court ने। और इसी के साथ ही Supreem Court की तरफ से आज के बहुत ही बड़ी सुनवाई में बहुत ही बड़ा फैसला देखने को मिला है, जिससे भारत की जनता में पूरी तरह से उथल-पुथल देखने को मिल चुकी है। तो दोस्तों इस प्रकार से आज की ताजा और बड़ी खबर निकल के सामने आई थी CAA को लेकर पूरे के पूरे भारत की जनता के लिए। तो दोस्तों यही थी आज की ताजा और बड़ी खबर की संपूर्ण जानकारी। तो यदि आपको ये संपूर्ण जानकारी अच्छी लगी है तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ ही कर दीजिए अपने सभी भाइयों बहनों मित्रों के पास शेयर, और साथ ही आप हमारे इस चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब भी। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।